नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Coding World में। अगर आप किसी सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि SSC, railway, UP police, bank clerk, bank PO, triple C, PET या फिर पीसीएस, देन ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। हर गवर्नमेंट जॉब में COMPUTER से रिलेटेड क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं, तो अगर आप ये क्वेश्चन तैयार कर लेते हैं देन आपको 100% क्वेश्चन गवर्नमेंट जॉब में मिल जाएंगे। इस वीडियो की सबसे अच्छी बात यह है कि ये वीडियो हिंदी में है। हमने टोटल 500 क्वेश्चन लिए हैं और इस वीडियो में हमने 50 क्वेश्चन को सम्मिलित किया है। नेक्स्ट के प्रश्न हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे, उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पोस्ट कर दिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला प्रश्न है, COMPUTER के आविष्कारक कौन है? यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही उत्तर देख लेते हैं। सही उत्तर है विकल्प सी, चार्ल्स बेबेज। COMPUTER का आविष्कार चार्ल्स बेबेज ने किया था। अगला प्रश्न है, सबसे पहला COMPUTER का नाम क्या था? और यहाँ पे हमारे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही जवाब देख लेते हैं। सही जवाब है E N I A C, option B. अगला प्रश्न है, आधुनिक COMPUTER की खोज सर्वप्रथम कब हुई थी? और यहाँ पे हमारे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही जवाब देख लेते हैं। सही जवाब है 1946। आधुनिक COMPUTER की खोज सर्वप्रथम 1946 में हुई थी। अगला प्रश्न है, COMPUTER के क्षेत्र में महान क्रांति कब से आई? और यहाँ पे हमारे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही जवाब देख लेते हैं। सही जवाब है 1960। COMPUTER क्षेत्र में महान क्रांति 1960 से आई थी। अगला प्रश्न है, COMPUTER का हिंदी नाम क्या है? और यहाँ पे हमारे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही जवाब देख लेते हैं। सही जवाब है संगणक। COMPUTER का हिंदी नाम संगणक होता है। ये क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार ये एग्जामिनेशन में पूछा गया है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगला प्रश्न है, COMPUTER साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? और यहाँ पे हमारे चार ऑप्शन दिए गए हैं। सही जवाब है ऑप्शन डी, 2 दिसंबर। 2 दिसंबर को COMPUTER साक्षरता दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, सीपीयू का पूर्ण रूप क्या होता है? और यहाँ पे हमारे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही आंसर देख लेते हैं। सही जवाब है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। सीपीयू को COMPUTER का दिमाग भी बोलते हैं। अगला प्रश्न है, इसमें से कौन सर्च इंजन नहीं है? फ्रेंड्स, जैसे मैं क्वेश्चन पढ़ रहा हूं, आप अपना आंसर गेस करते रहिए और मैच कराइए कि क्या आप आंसर सही दे पा रहे हैं या नहीं। यहाँ पे हमारे चार ऑप्शन दिए गए हैं और सही जवाब है option D, option A, option B, option C हमारे सर्च इंजन होते हैं। ऑप्शन डी हमारा सर्च इंजन नहीं होता है। गूगल सबसे बड़ा सर्च इंजन है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन इनपुट इकाई है? ऑप्शन यहाँ पे हमारे चार दिए गए हैं, तो चलिए सही जवाब देख लेते हैं।
सही जवाब है इनमें से सभी। माउस, कीबोर्ड और स्कैनर तीनों हमारे इनपुट इकाई होते हैं। अगला प्रश्न है, एक किलोबाइट कितने बाइट के बराबर होता है? और यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो चलिए सही जवाब देख लेते हैं। सही जवाब है ऑप्शन ए 1024। 1024 बाइट एक किलोबाइट के बराबर होता है और एक बाइट आठ बिट्स के बराबर होता है। अगला प्रश्न है, एक मेगाबाइट कितने बाइट के बराबर होता है? और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं। सही जवाब है ऑप्शन ए 1024 केबी। एक मेगाबाइट 1024 केबी के बराबर होता है। अगला क्वेश्चन है, एक गीगाबाइट कितने बाइट के बराबर होता है? और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो सही जवाब है 1024 एमबी। 1024 एमबी एक गीगाबाइट के बराबर होता है। अगला क्वेश्चन है, COMPUTER में प्रयुक्त आईसी चिप बनते हैं और यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो चलिए सही जवाब देख लेते हैं। सही उत्तर है सिलिकॉन से। COMPUTER में प्रयुक्त आईसी सिलिकॉन से मिलके बना होता है। अगला प्रश्न है, इंटरनेट के पते में पद एचटीटीपी का सही विस्तृत रूप क्या है? एचटीटीपी का फुल फॉर्म हमको बताना है, तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, तो चलिए सही जवाब देख लेते हैं। सही जवाब होता है hyper text transfer protocol. HTTP का पूरा नाम होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। अगला प्रश्न है, किसी COMPUTER के प्रोग्राम में बच्चों द्वारा प्रयुक्त भाषा प्रायः कौन सी होती है? और यहाँ पे हमारे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही जवाब देख लेते हैं। सही जवाब है लोगो। अगला प्रश्न है, एक सुवाह्य निजी COMPUTER जो आपकी गोद में रखने लायक छोटा सा होता है क्या कहलाता है? और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही जवाब देख लेते हैं। सही जवाब है नोटबुक COMPUTER. अगला प्रश्न है, कोडांतरक एक प्रोग्राम है, वह निम्नलिखित में से किससे प्रोग्राम का रूपांतरण है? और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं। सही जवाब है कोडांतरण से मशीन तक। अगला प्रश्न है, मल्टी प्रोसेसिंग होती है और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही जवाब देख लेते हैं। सही जवाब है एक से अधिक प्रोसेसर द्वारा।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से ऑप्टिकल मेमोरी कहते हैं और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही आंसर देख लेते हैं। सही उत्तर है सीडी रोम। ऑप्टिकल मेमोरी हमारा सीडी रोम होता है। अगला प्रश्न है, सीपीयू में कंट्रोल, मेमोरी और तीसरा कौन सा यूनिट होता है? यहाँ पे चार हमारे ऑप्शन दिए गए हैं, तो चलिए सही उत्तर देख लेते हैं। सही उत्तर है अर्थमेटिक एंड लॉजिक। सीपीयू के तीन भाग होते हैं, कंट्रोल यूनिट, मेमोरी और अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट। अगला प्रश्न है, सीपीयू के एएलयू में होता है और यहाँ पे हमारे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है रजिस्टर। सीपीयू के एएलयू में रजिस्टर होते हैं।
अगला प्रश्न है, गणना और तुलना के लिए computer के किस भाग का प्रयोग किया जाता है? यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही विकल्प देख लेते हैं। सही विकल्प है एएलयू। गणना और तुलना के लिए हम अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट का यूज करते हैं। अगला प्रश्न है, एक हार्डवेयर डिवाइस जो डाटा को अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है, और यहाँ पे हमारे चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो चलिए सही जवाब देख लेते हैं। सही जवाब है प्रोसेसर। प्रोसेसर एक ऐसा हार्डवेयर डिवाइस है जो डेटा को अर्थपूर्ण इंफॉर्मेशन में परिवर्तित करता है। अगला प्रश्न है, प्रोसेसर के तीन मुख्य भाग कौन है? और यहाँ पे हमारे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही विकल्प देख लेते हैं। सही विकल्प है एएलयू, कंट्रोल यूनिट और रजिस्टर। प्रोसेसर के तीन भाग एएलयू, कंट्रोल यूनिट और रजिस्टर होते हैं। ये प्रश्न बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, सीपीयू और इनपुट आउटपुट के बीच सिग्नलों के मूवमेंट को कौन नियंत्रित करता है? और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही विकल्प देख लेते हैं। सही विकल्प है कंट्रोल यूनिट। सीपीयू और इनपुट आउटपुट के बीच सिग्नलों के मूवमेंट को कंट्रोल यूनिट नियंत्रित करता है। अगला प्रश्न है, computer के सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का फंक्शन है, और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही विकल्प देख लेते हैं। सही विकल्प है गणनाएं और प्रोसेसिंग करना। computer के सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट का फंक्शन होता है गणना और प्रोसेसिंग करना। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा computer का बुनियादी कार्य नहीं है? और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही विकल्प देख लेते हैं। सही विकल्प है टेक्स्ट को स्कैन करना। टेक्स्ट को स्कैन करना computer का बुनियादी कार्य नहीं है। अगला प्रश्न है, परिचालक संपन्न करता है, और यहाँ पे चार हमारे विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही विकल्प देख लेते हैं। सही विकल्प है अर्थमेटिक। परिचालक संपन्न करता है अर्थमेटिक। अगला प्रश्न है, computer में अधिकांश प्रोसेसिंग किसमें होती है? और यहाँ पे हमारे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही विकल्प देख लेते हैं। सही विकल्प है सीपीयू। computer में अधिकांश प्रोसेसिंग सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी सीपीयू में होती है। अगला प्रश्न है, computer निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं करता है? और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है अंडरस्टैंडिंग। computer अंडरस्टैंडिंग नहीं करता है, बाकी प्रोसेसिंग इनपुट आउटपुट इसके कार्य हैं। अगला प्रश्न है, प्रमुख मेमोरी किसके समन्वय से कार्य करती है? और यहाँ पे हमारे चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो चलिए करेक्ट आंसर देख लेते हैं। उत्तर is CPU, central processing unit. अगला प्रश्न है, माइक्रो प्रोसेसर जो COMPUTER का मस्तिष्क होता है उसे कहते हैं। और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही विकल्प देख लेते हैं। सही विकल्प है माइक्रोचिप। अगला प्रश्न है, COMPUTER द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिमाण है। और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है आउटपुट। COMPUTER द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम आउटपुट कहलाता है। अगला प्रश्न है, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है। और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही उत्तर देख लेते हैं। सही उत्तर है सीपीयू द्वारा। इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण सीपीयू के द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न है, प्रोसेस्ड डेटा को कहते हैं। और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही उत्तर देख लेते हैं। सही उत्तर है प्रोसेस। प्रोसेस्ड डेटा को प्रोसेस बोलते हैं। अगला प्रश्न है, सीपीयू का मुख्य घटक है। और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही उत्तर देख लेते हैं। सही उत्तर है ये सभी, कंट्रोल यूनिट, मेमोरी और अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट तीनों हमारे सीपीयू के घटक होते हैं। अगला क्वेश्चन है COMPUTER की क्षमता और यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो चलिए सही ऑप्शन देख लेते हैं। सही उत्तर है सीमित। COMPUTER की क्षमता सीमित होती है। अगला प्रश्न है, COMPUTER को किस प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी गई है? और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही विकल्प देख लेते हैं। सही विकल्प है कृत्रिम। COMPUTER को कृत्रिम प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी गई है। अगला प्रश्न है, मनुष्य की स्मरण शक्ति COMPUTER की तुलना में होती है। और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही विकल्प देख लेते हैं। सही विकल्प है सामान्य। मनुष्य की स्मरण शक्ति COMPUTER शक्ति की तुलना में सामान्य होती है। अगला प्रश्न है, मानव मन तथा COMPUTER में किसकी गति अधिक होती है? और यहाँ पे चार हमारे विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही विकल्प देख लेते हैं। सही विकल्प है मानव मन। मानव मन की गति COMPUTER से ज्यादा अधिक होती है। अगला प्रश्न है, ईडीपी क्या है? और यहाँ पे चार हमारे विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही विकल्प देख लेते हैं। सही विकल्प है इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग। ईडीपी का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग।
अगला प्रश्न है, COMPUTER में सूचना किसे कहा जाता है? और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही विकल्प देख लेते हैं। सही विकल्प है एकत्रित डेटा को। एकत्रित डेटा को हम सूचना बोलते हैं। अगला प्रश्न है, COMPUTER में डेटा किसे कहते हैं? और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही उत्तर देख लेते हैं। सही उत्तर है चिन्ह व संख्यात्मक सूचना को। अगला क्वेश्चन है, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किसके द्वारा किया जाता है? और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही विकल्प देख लेते हैं। सही विकल्प है सीपीयू द्वारा। सीपीयू द्वारा इनपुट को आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है। अगला प्रश्न है, COMPUTER में जाने वाली डेटा को क्या कहते हैं? और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही विकल्प देख लेते हैं। सही विकल्प है इनपुट। COMPUTER में जाने वाली डेटा को इनपुट बोलते हैं। अगला प्रश्न है, डेटा प्रोसेसिंग का क्या अर्थ है? और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही विकल्प देख लेते हैं।
सही विकल्प है वाणिज्यिक उद्योग के लिए जानकारी तैयार करना। अगला प्रश्न है एटीएम क्या है, और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही विकल्प देख लेते हैं। सही विकल्प है बिना स्टाफ के नकदी देना। अगला प्रश्न है computer प्रोसेस द्वारा इंफॉर्मेशन में परिवर्तित किए जाते हैं, और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही उत्तर देख लेते हैं। सही उत्तर है डेटा। अगला प्रश्न है एक इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस जो डेटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करते हुए प्रोसेस करता है उसको क्या बोलते हैं। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो चलिए सही उत्तर देख लेते हैं। सही उत्तर है प्रोसेसर। अगला प्रश्न है प्रथम गणना यंत्र है, और यहाँ पे चार विकल्प दिए गए हैं, तो चलिए सही उत्तर देख लेते हैं। सही उत्तर है अबैकस। प्रथम गणना यंत्र अबैकस था।
तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। ये वीडियो का पार्ट वन था। नेक्स्ट वीडियो के पार्ट का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पोस्ट कर दिया है, अगर आप वहां से देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक, comment एंड शेयर करना मत भूलिएगा। तो जल्दी मिलते हैं पार्ट टू में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और बहुत-बहुत धन्यवाद मेरे वीडियो को देखने के लिए।